Hi students, welcome to social school. मैं हूं आपकी अनुष्या दीदी एंड कैसे हैं मेरे सारे स्टूडेंट्स? I hope आप सब ठीक हो एंड I also hope कि आप लोग सुपर रेडी हो आज के इस सेशन के लिए, क्योंकि आप लोगों के Half Yearly एग्जाम स्टार्ट होने वाले हैं। तो आज के क्लास में हम लोग यही डिस्कस करने वाले हैं कि ऐसी कौन सी चीजें हैं जो कि Half Yearly में आपको बिल्कुल नहीं करनी चाहिए, कुछ ऐसे मिस्टेक्स जो कि आपको Half Yearly में अवॉइड करना है, ये हम आज के क्लास में समझेंगे। वीडियो को एंड तक जरूर देखना और अगर आप न्यू स्टूडेंट हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो humanities से रिलेटेड बेस्ट Videos के लिए। Without any further delay start करते हैं। अपना पहला पॉइंट क्या है देखते हैं। तो सबसे पहले आप लोगों को याद रखना है कि हमें रिवीजन बिल्कुल स्किप नहीं करना। ज्यादातर बच्चे अभी Half Yearly के स्ट्रेस में जल्दी जल्दी Half Yearly का सिलेबस कवर करने की कोशिश कर रहे होंगे। तो सिलेबस कवर करना तो ठीक है, जो चैप्टर्स आपके पेंडिंग हैं वो आप जल्दी जल्दी कवर करो, वन शॉट्स देखो, नए चैप्टर को कवर करो, वो तो ठीक है, पर उसके चलते जो आपने पहले पढ़ रखा है अगर आप वो भूल जाओगे तो फिर कोई फायदा नहीं है। तो नए चैप्टर्स तो पढ़ो ही, साथ ही साथ रिवीजन का टाइम निकालो ताकि जो कॉन्सेप्ट्स आपने पहले ही पढ़ रखे हैं आप उनको बार-बार अच्छे से समझो, वो आपको अच्छे से याद हो जाए और आप एग्जाम में मचाकर आ पाओ। तो याद रखना, नए चैप्टर्स पढ़ना जरूरी है पर रिवीजन को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। और कौन सी गलती आपको अवॉइड करनी है? काफी सारे बच्चे इस दौरान नए चैप्टर्स, नए कॉन्सेप्ट्स, नए टॉपिक्स पढ़ने में बिजी होंगे एंड इसके चलते आप लोग आंसर राइटिंग को प्रैक्टिस करना भूल जाओगे। ये गलती बिल्कुल मत करना। आप लोगों को पता है कि चाहे जैसे भी आप पढ़ लो, एग्जाम में तो आपको आंसर लिख कर ही आना है, तो आंसर राइटिंग अभी से ही प्रैक्टिस कर लो। अगर आप अभी प्रैक्टिस नहीं करोगे, अगर आप सिर्फ चैप्टर को ऊपर ऊपर से पढ़ते रहोगे, फिर जब एग्जाम टाइम में जाकर आंसर लिखने की बारी आएगी तो आप फंस जाओगे। तो ये गलती नहीं करना, आंसर राइटिंग को साथ ही साथ बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करते रहो। एक और चीज का ध्यान रखना है बच्चों, हमें अपनी गलतियों से सीखो। Half Yearly में आप जो भी स्ट्रैटेजीज यूज कर रहे हो, आप ध्यान रखना कि आप उन स्ट्रैटेजीज से सीखो, क्योंकि at the end of the day हमारा बड़ा गोल तो यही है कि बोर्ड एग्जाम में मचाना है या फाइनल एग्जाम में फोड़ कर आना है। तो Half Yearly में पढ़ाई करते टाइम अगर आपको लगता है कि आप कोई गलती कर रहे हो, अगर आपको लग रहा है कि आपकी स्ट्रैटेजी काम नहीं कर रही, तो अपनी गलतियों से सीखो एंड अपने अंदर बदलाव लाओ ताकि आप फाइनल एग्जाम में और अच्छा परफॉर्म कर सको।
इनफैक्ट जब आपके Half Yearly के एग्जाम में पेपर चेक होके वापस आएंगे तो उन आंसर शीट्स को फेंकना मत, आराम से बैठकर एनालाइज करना कि मेरे नंबर कहाँ कटे हैं, कौन से चैप्टर में मुझे सबसे ज्यादा दिक्कत आई है। इससे क्या होगा, आपको समझ में आएगा कि आपकी गलतियां क्या हैं एंड आप उन गलतियों को फाइनल एग्जाम या फिर बोर्ड एग्जाम में अवॉइड कर पाओगे। तो याद रखना बच्चों, हमें अपने गलतियों से सीखना है। Don't take these exams for granted. काफी सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो Half Yearly को बहुत हल्के में लेते हैं कि Half Yearly से हमें क्या ही लेना देना, हम तो फाइनल एग्जाम की तैयारी करेंगे, हम तो बोर्ड एग्जाम के ऊपर फोकस करेंगे। अब देखो, फाइनल एग्जाम और बोर्ड एग्जाम इंपॉर्टेंट होते हैं नो डाउट, पर इसका मतलब ये नहीं है कि हम लोग Half Yearly को हल्के में लेंगे। जब हम एक कमरे के अंदर बैठ के तैयारी करते हैं तो हमें तो यही लगता है कि हमें सब कुछ आता है, पर जब आप Half Yearly में जाकर अपना एग्जाम देकर आओगे तो आपको आइडिया लगेगा कि ऐसी बहुत सारी चीजें हैं जहां पर आपको और मेहनत करने की जरूरत है। तो इन एग्जाम्स को एकदम सीरियसली लेना है। जितना सीरियसली आप अपने फाइनल्स या बोर्ड एग्जाम को लोगे, उतना ही सीरियसली Half Yearly के एग्जाम को भी लेना है। अब जो भी बच्चे Half Yearly के एग्जाम को लेकर थोड़ा सा स्ट्रेस्ड हैं, मैं आप लोगों के लिए एक परफेक्ट सॉल्यूशन लेकर आई हूं। आप लोग ज्वाइन कर सकते हो हमारे humanities के बैच को, जहां पर आप इंडिया के टॉप एजुकेटर्स के साथ political science, geography, history, economics और इंग्लिश का फुल सिलेबस कवर कर सकते हो। और फिलहाल ये परफेक्ट टाइम है हमारे बैच को ज्वाइन करने का, क्योंकि अभी 50% तक का डिस्काउंट चल रहा है हमारे सारे बैचेस में। तो जो भी बच्चे बैच को ज्वाइन करने में इंटरेस्टेड हैं, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा class 11th humanities and class 12th humanities के बैच का। 50% डिस्काउंट के लिए कोड यूज करना अनुष्या, हाँ A N U S H Y A, ये वाई ए बेचारा नीचे आ गया पर इसे साथ में लिखना A N U S H Y A, ये कोड यूज करना ताकि आप लोगों को 50% डिस्काउंट मिले। तो दैट्स इट फॉर टुडे बच्चों। आई होप आप लोगों को आइडिया लगा होगा थोड़ा सा कि Half Yearly में आपकी स्ट्रैटेजी कैसी होनी चाहिए। अगर आप लोगों को ये सेशन अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर करना, show your love and support in comment section. मिलते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट लेक्चर में। Till then bye bye, take care and thank you.